नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज की इस वीडियो में हम फ्रीडीस रिसीवर जो आपका डिटीएज बॉक्स होता है इसको हम रिपेर करके आपको सिखाने में यह हमारा जो रिसीवर है एकदम डेड़ है मतलब यहां पे कोई भी सप्लाई यहां पे इंडिकेट नहीं कर रहा ह है तो आएगे देर ने करते वीडियो करते हैं इस्टार तो सबसे पहले हम इसे सप्लाई देते हैं और आंपको इंडिकेट करवा देते हैं कि हें हमारा Azale máxima कर दिया है कि मैंनेहान दो पार्ट होते हैं में जो दो पार्ट होते हैं एक होता आपका पाउर सप्लाई और दूसरा होता है यह कार्ड तो ज्यादा से ज्यादा प्राब्लम जो आता है वो पाउर सप्लाई से आता है लेकिन आप कैसे पकड़ेंगे कि यह कार्ड का इसका फाल्ट है या पाउर सप् 250 बोल्ट के रेंज में रख लिजह तो जो हमारा मेंड़ लीड आता है हां से मेंडेल स्विच चे हो के और इसंदो प्वाइंट पे अब इन दोनों प्वायर यहां सप्लाई हमारी आती है तो में एसरी यहां इसी दोनों point पे आपको check करना होगा तो यहां आप देख सकते हैं 236 volt current हमको मिल रहा है यानि हमारा यह main wire जो है और यह switch दोनों हमारा काम कर रहा है अगर आपको यह supply नहीं मिलती है तो आप तार और switch को check करें इसके बाद आए तो फिर आप multimeter को रख लीजिए DC 20 volt के range मे उसके बाद आपका एक ground आपको खोजना है तो ground के लिए देखें यहां पे जो आप antenna socket लगा होता है यह यहां भी आप लगा सकते हैं या जो यह audio video के लिए जो socket होता है यहां भी total यह ground होता है तो multimeter को हम थोड़ा सा इधर रख रहे हैं आप देखें यहां पे तो यहां पे आप जो पीछे जो socket यह लगा हुआ है आप इस पर भी ग्राउंड रख सकते हैं तो यहां पर ground पर रख लेने के बाद देखें ग्राउंड पर रखने के बाद यहां जो हमारा supply से यह तार आता है तो यहां पर आपको तीन बोल्ट और पांच बोल्ट जो यहां देखें ती यहां पर तीन या पांच कुछ भी मिलना चाहिए लेकिन यहां भी नहीं मिल रही है supply यह ground होता है और इसपे भी नहीं supply आ रही है और यहां पर पांच बोल्ट मिलना चाहिए वह भी नहीं है तो इसका मतलब है कि जो हमारा power supply में problem है अगर यहां supply हम को मिलती तो उसके बाद हमको card का problem खोज ना होता लेकिन यहां clear हो गया कि इसके power supply में problem है तो क्या करेंगी हम plug को निकाल लेते हैं और supply को यहां से पहले हम खोल के बाहर कर लेते हैं तो इसके page को हमने खोल दिया और यहां से socket को भी यहां से निकाल लेते हैं अब निकाल रेने के बाद देखें यहां पे अभी वह हमारा यहां G9S आता है इस point पे इस सजकेंट के द्वारा यहां पे जिए आता है यहां से एक वायर जो हमारा एक प्रिल एक सप्लाई है इस फ्यूज के थुन होते हुए यहां आती है और दूसरा वाला जो है यहां इस point से होते हुए आप देखें यहां से होते हुए यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर हमें चुकि हमको यहां मिल रहा था तो पहले करेंगे कि हमारा फ्यूज सही है या नहीं तो फ्यूज को चेक करने के रहे मल्टी मीटर को आप बजर के रेंज में रख लेंगे और यहां पर इस तरह देखिए यहां वीप की अवाज आता है तो इसका मतला हमारा फ्यूज सही है अब आगे आए यहां पर इस TRAV को भी आपक में continuity देगा तो यहां पे हम इसको चेक कर लेते हैं बीदिख हैं को continuity मिल रहा है और यह दूसरे वाले फिन पे यहां पे हमको continuity नहीं मिल रहे लिएतो हमारा यहां एक साइट का यह लिग नहीं हो जाता है Yay हो चलते चलते उस कारबन आने के कारण भी हो जाता है तो सबसे पहले अब क्या करेंगे यहां चो कैपेशीटर लगा हुआ है मेन कैपेशीटर इसपे शॉर्टिंग चेक्क कर लेंगे तो सॉर्टिंग की आवाज आती तो डायोड कैपिसीटर या आई सी में से कोई भी एक प्राबलम हो सकता है लेकिन यहां बीप की आवाज नहीं इसका मनलब इदर किलियर है तो सबसे पहले में ड्राइबर को ओपन करते हैं यानि इसको बाहर हम निकाल लेते हैं तो यहां पर इस क्वाइल को म निकलता है तो बिना ड्राइबर लगाए आप कैसे इसको चला सकते हैं तो देखिए यहां पर इस जो हमारा यह कोईल है एक साइट का बता रहा है एक साथ में और यह दोनों एक साथ में बताना चाहिए तो ठीक यहां प्रिंट पर यहां एक साइट का यह दोनों बताना चा किसे भी हटा के और हलका वाइर लीजिये दम इसमें आप साथ च्छाथ वायर लेते हैं उसमें से एक वायर आपको लेना है और एक वायर लेके यहां इस पॉइंट से लेके और इसके दूसरे पॉइंट पर जहां हमको बीप की आवाज मिलनी चाहिए कि जो हमारे coil की, वहां पर उसको आप देखें, इस तरह से, इस तरह से आपको लगा देना है, और लगा के हमने, इसको तोड़ देता हूं, ठीक इसी तरह से, दूसरे point पे, यहां जो मेरा दूसरा वाला पॉइंट है यहां पर भी यही काम हमको करना है लेकिन यहां आपको जोड़ते हुए एक चीज का ध्यान रखना है कि इसके नीचे से एक लाइन गई है PCV तो उसके यह सौर्ट न होने पाए इसलिए थोड़ा सा उसको लूज जोड़ना है यह इस तरह जोड़के और उ जो हमारा जंपर किया गया है कुछ इस तरह से जंपर कर देना है अभी जंपर कर देने के बाद आब हम यहां इसको सप्लाई देते हैं और सप्लाई देके इसके आउटपुट पे हम सप्लाई चेक करेंगे तो अभी हम यहां सप्लाई इस पे लगा दिये हैं सप्लाई यहा यहां मिल रहा है और इसके बाद हम सीधे आवट पुड पे चल चलते हैं अगर उसी का केवल फाल्त रहा होगा तो हमारा यह सप्लाई आनो हमगया तो यहां दो नम्बर जो होता है यह ग्राउंड होता है यहां ग्राउंड को उपर सप्लाई होती इसलिए कड़ जा रही है तो यहां पर मल्टिमीटर को थोड़ा बढ़ा के और फिर चेक करते हैं अभी देखिए 20 बोल्ट 20.7 यहां मिल रहा है और यहां पर हमको 5 बोल्ट करेंट मिल रहा है यानि जो इसकी सप्लाई होनी चाहिए हो हमको सप्लाई मिल एक बावर आफ कर लेते हैं और पावर आफ करके और यहां पर हम इसका जो जैक उसको लगा देते हैं तो जैक लगा कि अब हम इसे आन करेंगे तो अभी आप देख सकते हैं यह receiver on हो चुका है अभी आएगा अभी देखिए इसका जो यह on हो चुका है चुकि इसके थोड़ा लग रहा है दिस्प्ले में प्राब्लम है जो दिस्प्ले वो थोड़ा थोड़ा कट कट के आ रहा है लेकिन हमारा receiver जो है की on हो चुका है तो देखिए छोटा सा फाल जिसके कारण पूरा receiver हमारा डेट पड़ा था तो इस तरह से आप receiver को आसानी से repair कर सकते हैं चुकि छोटे मोटे फाल के कारण लोग फेक देते हैं या फिर पूरा power supply ही नया डाल देते हैं तो भाई नया डालने से कुछ आपको सीखने को नहीं मिलेगा अगर आप उसको repair करते हैं तो आपको कुछ ने कुछ जानकारी जर आपसकार